नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं आपको एक ही रिक्वेस्ट किया करता हूं कि जो मेरे चैनल पे नए आए हैं तो ऐसे ही मेरे वीडियो देखने के लिए मेरा जो ये चैनल है रविगिरी बाबा का सच, इसको आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको टाइम टू टाइम मेरे आयुर्वेदिक नुस्खे आपको मिलते रहें और आप उनको आजमा के और किसी भी डॉक्टर का दरवाज़ा ना खटखटाएं, घर बैठे ठीक हो जाएं। तो दोस्तों, मैं आपके लिए एक बहुत बढ़िया चूर्ण लेके आया हूँ। ये आपके चार रोगों को, लगातार चार रोगों को ठीक करेगा। आपके जोड़ों का दर्द है उसको ठीक करेगा। जोड़ों जोड़ों में दर्द होते हैं, इससे बहुत लोग परेशान होते हैं। चालीस की उम्र पार होते होते जोड़ों में दर्द करना चालू हो जाता है। ये दर्द को बिल्कुल ख़त्म करेगा, हाई बीपी को ख़त्म करेगा। आपके अगर हाई बीपी रहता है उसको ख़त्म करेगा। शुगर है तो शुगर को भी ये दूर कर देगा, शुगर लेवल को अपने स्तर के ऊपर ले आएगा। और आपके अगर नसों में कहीं भी ब्लॉकेज है, कोई नस ब्लॉक हो गई है तो उसको भी बड़े जल्दी से खोल देगा। ये नुस्खा मैं आपके लिए लेके आया हूँ। जिन लोगों के इनमें से कोई एक बीमारी है तो मेरे वीडियो को स्किप नहीं करें, पूरा देखें ताकि आपको दोबारा से पूछना नहीं पड़े और ये दवाई बना के आप खा लेंगे तो ठीक हो जाएंगे। दवाई आपको बता रहा हूँ कि आपको दालचीनी लेनी है। दालचीनी ये वृक्ष की छाल होती है और आप लोग यूज भी करते हैं इसको, घर घर में पड़ी होती है। हमारे रसोई घर में मसाले के अंदर, गरम मसाला के अंदर दालचीनी बिना मसाला अधूरा रहता है। तो वही दालचीनी आपको लेनी है, उसका पाउडर लेना है एक चम्मच दालचीनी का, और दो चम्मच आपको लेना है हल्दी का पाउडर। ध्यान से रखना कि दालचीनी आपको एक चम्मच लेना है, हल्दी का पाउडर दो चम्मच लेना है, और आपको सौंठ का पाउडर, जो अदरक सूख जाती है उसको सौंठ बोलते हैं, तो सूखी हुई अदरक यानी सौंठ का पाउडर बना हुआ बाजार में आपको आसानी से मिल जाएगा, नहीं तो साबुत सौंठ ला के घर ला के उसको कूट के पाउडर बना सकते हैं। सौंठ का पाउडर आपको चार चम्मच लेना है और अलसी आपको लानी है बाजार से। अलसी को ला के हल्का रोस्ट कर ले में, जब वो चट चट की आवाज़ करे तो जल्दी से उसको उतार लेना, वरना वो जल जाएगी, काली नहीं होनी चाहिए। हल्का सा उसको चट चट की आवाज़ आते ही उसको उतार लो और मिक्सी में ग्राइंड कर लो एकदम से। मिक्सी में ग्राइंड किया हुआ अलसी का पाउडर जो है वो आपको लेना है आठ चम्मच।
अब जो मैंने दवाई का प्रारूप बताया है या जिस प्रकार कॉम्बिनेशन बताया है, उसको आप दोबारा से फिर सुन लें कि एक चम्मच, फिर दुगना दो चम्मच, फिर चार चम्मच, फिर आठ चम्मच, यानी अलसी आठ चम्मच लेनी है, सौंठ का पाउडर चार चम्मच लेना है, हल्दी दो चम्मच लेनी है और आपको दालचीनी एक चम्मच लेनी है। इन चारों चीज़ों को अच्छी तरह मिला के आप डिब्बे में रख दें। और आपको क्या करना है कि रात को सोते वक्त एक चम्मच पाउडर लेना है और आप हल्के गुनगुने पानी के साथ में लेके आराम से सो जाएं। आप ऐसा पंद्रह दिन करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपके शरीर में कितना परिवर्तन हो गया और मैंने जो बीमारियां बताई है चारों की चारों बीमारियां बिल्कुल ठीक हो रही है। ये नुस्खा आप आजमा लेना और अगर आपको मेरा नुस्खा पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।